तुझ आ है एट एक एट रहा है श्लाम अलेकुम आज कि इस वीडियो में जो हम डिसकेस करेंगे वो एकसराइस 6.3 फर्स्जेर्स सिक्वेंस एंड स्रीज शीच्वेंड प्रणा वो किसके प्रणा है अट्नमेटिक मीन की कोश्सन को प्रणा है और सबसे परला है एक जो find our three numbers हमें क्या करना है तीन नंबर निकालना है कौन से तीन नंबर जिसका sum sum is 15 and the product is 45 और इसका product किसके बराबर है 45 के बराबर है ठीक है तो जिब कभी भी आपको तीन नंबर के बारे में करेगा या फिर तीन ट्रम करेगा तो जो हम नंबर लैट करेंगे वो क्या लैट करेंगे कि A मैनिस D A और A प्लस D ठीक है जब कभी भी हमें क्या करेगा तीन नंबर तो तीन नंबर को जो हम सपोर्स करेंगे क्या करेंगे a minus d a a plus d are the three required numbers नहीं सबस्क्राइब क्या करेंगे let कर लेंगे कि यह तीन वो number है जो हमें क्या चाहिए ठीक है सबस्क्राइब given condition क्या कह रहा है whose sum is 15 यानि कि जो इस तीन number को sum करो होगे तो उसका sum किसके बराबर आएगा 15 के बराबर आएगा इसका मतलब a minus d plus a plus a plus d किसके बराबर होगा 15 के तो d से d यहां क्या होगा cancel और a plus a plus से कितना हमाई पास 3 है तो 3a is equal to 15 3 multiply में right side पर जाए क्या होगा divide में तो a is equal to 15 over 3 done और 15 over 3 means क्या होगा a equal to 5 done है तो यहां से हमें क्या मिल गया एक किसके बराबर हमारा 5 के बराबर है second condition हमें क्या किवन है कि and the product is 45 और जो आप क्या करोगे इन तीन number को multiply कर वाओगे तो वह किसके बराबर होगा 45 के ठीक है तो देखें यहां बहुत द्यान से a को मैं वैसे लिखा हूँ और हमारा a किसके बराबर है 5 के बराबर है यह a minus d और a plus d हम यह जानते हैं formula है a square minus d square का तो a minus d multiply by a plus d के लिगा पर मानिक सकता हूँ a square minus d square अब उसके बाद five multiply में था तो right side पर जाए क्या होगे डिवाइड में और यह हमारा किसके बराबर है 5 के तो five के square कितना हो को 25 minus d square डन जो 45 को five से divide कर वाओगे तो कितना है का मारे पास nine यह 25 minus d square किसके बराबर हो गए nine के डन है अब यहां से minus का d square है इससे अब क्या कर राइट शाइट पर लिगे जाओ यह प्लेस का 9 इससे अब left side पड़ा तो यह क्या होगा माइस का 9 जो 25 minus sin कितना होता है 16 इसको मंतरब d square किसके बराबर होगी हमारा 16 के डन है अब आप क्या करोई यहां से जब आप square हैड आओगे तो आप जानतो हो plus minus और support रगाओगे और square root of 16 हमारा किसके बराबर होता है 4 के ठीक है यहनि कि हमारा a किसके बराबर होटा है 5 के और और हमारा d क्या है positive 4 और negative 4 टेक तो सबसे पहले हम क्या करेंगे when a is equal to 5 और d is equal to 4 हमने जो number let क्या था हम उसे वहाँ put कर देंगे तो हमारा a किसका बढ़े 5 के और d किसका बढ़े 5 4 के तो हमारा पहला number क्या था a minus d it means 5 minus 4 comma a it means 5 comma a plus d and 5 plus 4 5 minus 4 1 5 बाइसी रहेगा 5 plus 4 9 हम क्या करेंगे सित्यार से when a is equal to 5 और d is equal to minus 4 again मैं क्या करूँगा a और d के जगा पर value put करूँगा और again हमारा पस नंबर क्या रहा है 959 51 इसका मतलब the required numbers are one five and nine दर है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो का पसंद आए तो आप इससे like कर दिया करें ठीक है next question हमारे पार इसका question number eight है कि the sum of four numbers in in an a p is four the sum of the product of the first and the last term and of the two middle term is 38 find the numbers सब्से पहले हमें क्या कहारा सवाल में कि the sum of four terms in an a p is four नहीं के जब क्या करोगे four term को sum करोगे तो किसके बराबर आएगा four ठीक है तो इस बात को अब याद कर जब आपको क्या आता है का four number suppose करने या four term suppose करने तो यहां पर हम क्या suppose करेंगे a minus 3d a minus d a plus d a plus 3d ठीक है इससे आप a p कर रूर में देखोगे बात वले term को जो आप पहले वह सब्सक्रेक करवा होगे तो इन चारों को जो difference आएगा वो क्या आएगा स्रेम आएगा ठीक है इसको मतलब यह क्या हमाए पस a p है तो जब कभी भी आपको चार number कहें तो आप क्य सबूस करोगे a minus 3d a minus d a plus d और a plus 3d be the four required term done सबसे पहले हमें क्या पूल ला है given condition कि the sum of four numbers ठीक है यानि कि हम क्या करेंगे जब इन चारों को sum करेंगे sum means add करेंगे तो यह किसके बराबर होगा देखे 3d से 3d cancel होगा d से d cancel होगा 4 a बज़ जाएगा मारे पास उसको मतलब 4 is required to 4 तो यह 4 सो यह 4 क्या होग हमाँ पास cancel तो जस हमाँ पास एक इसके बराबर आएगा 1 के ठीक है second जो condition हमें given है वो क्या given है देखें क्या कहें हमें the sum of the product of the first and the last sum यानि कि किन का sum दो product का कौन से दो product पहला जो product हमाँ पास वो क्या है first and last यानि कि a minus 3d और a plus 3d यह हमारा first है और यह क्या हमारा last है ठीक है एक product हमारा first and last and the two middle term middle term हमाँ पास क्या है a minus z है a plus z है इन दोनों product का sum दने condition यह किसके बराबर है minus 38 के बराबर है a minus 3d multiply by a plus 3d है again हमारे पास क्या बन रहे है a square minus b square formula यह कि a square क्या होगा a square minus 3d का square क्या होगा 90 square similarly a minus d multiply by a plus d it means a square minus d square done है तो a square plus a square किसके बराबर होगा 2a square के तो 2 तो हमारा वैसी रहेगा और हमारा a किसके बराबर है 1 के बराबर है it means 1 square minus 9d square minus d square किसके बराबर होगा minus 10d square done 1 के square 1 और 2 multiply 1 कितने होते है तो यह positive 2 है जब यह right side पर जाएंगे तो क्या होंगे negative 2 माइस का 10d square वैसे रहेगा माइस 10 multiply में है जब इससे आप right side पर लिगा जाओगे जो क्या बनेगा minus 40 over minus 10 minus minus क्या होंगे cancel of 40 divided by 10 कितने होते है 4 और जो अब क्या करोगे square root होगे square root होगे plus minus square root of 4 और square root of 4 किसके बराबर होता और 2 किसका मतलब क्या हमारे पास d किसके बराबर आ गया plus minus 2 के again similarly हम क्या करेंगे सबसे बहले when a equal to 1 और d equal to 2 हम क्या करेंगे अपने जो अपने number से पोस्ट किया था हमाँ पुट करेंगे तो पुट करेंगे तो पुट करेंगे पास जो माँपे answer आ रहा हो क्या रहा है minus 5, minus 1, 3,7 ठीके इसी तरह आप क्या करोगे आप एक बर a equal to 1 और d equal to minus 2 पुट करोगे यह आप खुद पुट करेंगे तो आपको answer क्या मिले गए same to the required numbers are minus 5, minus 1, 3 और 7 रहने next to कुछ नमाई पास है वो क्या कह रहा है the sum of four terms is an AP is four रहने again same condition है के four number का sum किसके बराबर है four के बराबर है and the sum of their square is 24 और यह condition क्या कह रहा हम है यानिके उन जितने भी four term है उनका square का sum ठीक है and the sum of their square यानिके उनके square का sum किसके बराबर है 24 के तो find the numbers तो बताओ वो numbers क्या होंगे या find the terms ठीक है तो solution let's सबसे पहले मैं को भी बता चुका था last सवाल में कि जब कभी भी आपको four numbers करेगा तो अब क्या write करोगे a minus 3d a minus d a plus d a plus 3d be the four required terms done है तो given condition क्या हमाई पैस पहले condition the sum of four terms is an ap is four done है यानिके इन four term का sum किसके बराबर है four के बराबर है तो यहां 3d से 3d cancel d से d cancel और four a is equal to four four से four क्या होगा हमारा cancel यानिके हमारा a किसके बराबर होगा बनके किस तो cancel four multiply में right शर्ट पर जागा divide में और तो four से four cancel होगा हमारा a किसके बराबर होगा बनके second condition के हमाई पास कि the sum of their square यानि के in term पर अब क्या करो square लगा दो और इनका sum किसके बराबर 24 के तो इन चारों term पर मैं क्या करूंगा a plus b और a minus b का whole square का formula open करूंगा तो formula open करने के बाद 6 a d से 6 a d cancel होगा 2 a d से 2 a d cancel होगा जैसे हमाई पास a square a square और कितने बनते हैं 4 a square 9 d square plus d square 10 d square 10 d square plus d square 11 d square 11 d square plus 9 d square 20 d square डाले तो एक इसके बराबर है हमारा 1 k तो 4 multiply 1 4 यह positive 4 है जब यह right side पर जाएगा तो क्या बनेगा negative 4 तो 24 minus 4 किसके बराबर होगा 20 k 20 multiply में या इस तब जाए क्या होगा divide में तो 20 से 20 क्या होगा cancel तो d square किसके बराबर होगा हमारा 1 k तो इस तरह हमारा d किसके बराबर होगा plus minus 1 k अब इसके आगे जो काम है अब क्या क्या करना को जो हमने suppose किया number वहाँ पर इस a और d के value को put करना है उमिद करता हूँ कि इसका लेक्चर आपको सुनमाया होगा वीडियो रिखने के लिए शुक्रिया बस इसकी आप practice करते रहें क्योंकि अगर आप practice नहीं करेंगे तो आपको कोई फायदा नहीं पढ़ने का पर तो अलावस